Ab Inqalab Aye ga, Ab Inqalab Aye ga, Ab Inqalab Aye ga इंशाअल्लाह। मैं मैं
ये जैसे हमारे जावेद भाई ने बताया कि कल जलसा कामयाब होगा, मैं कहता हूँ कामयाब हो चुका है। आप अभी देखें किसी जलसे में पीडीएम पीडीएम के अंदर पीडीएम ग्यारह जमात इतना बड़ा जलसा नहीं कर सकी जो हमारा अभी से पब्लिक बता रही है कि जलसा कामयाब हो चुका है। और बिल्लो रानी आपकी चीखें बता रही है, सही करी सही करी, ये दो हजार और एक बिरयानी में आने वाली आवाम नहीं है, ये खान के सच्चे सिपाही है। और कल रोजे से पहले यहाँ पे ग्राउंड फुल हो चुका होगा, मैं आपको जमानत के साथ कहता हूँ। और हर इलाके के अंदर जैसे लियारी के अंदर बिल्लो रानी को हराया था, इंशाअल्लाह पूरे कराची से क्लीन स्वीप करेंगे हम। और कल हम ना भाई ना, ना भाई ना, ना भाई ना, ये खान को सेलेक्ट करने वाले खुद अमेरिका से सेलेक्ट हो गया है।
बिलावल बनोगे, शहबाज बनोगे,
इमरान खान इलेक्टेड है। आज अवाम ने साबित किया। पेशावर का कल का जलसा देख लो और कल कराची का जलसा देख लेना, ये सेलेक्टेड है हम नहीं, ये सेलेक्टेड है हम नहीं। भिखारी वजीर आजम ना मंजूर।
बिलावल बनोगे, मरियम बनोगे, फजलू बनोगे, बिलावल बनोगे, इमरान बनोगे।
मेरा नाम इकबाल यूसुफ है और मेरा सेंटर से ताल्लुक़ है, साउथ से। मैं कारकुन हूँ पीटीआई का। लेकिन अब जो है वो जो सनोरिया जो चल रहा है इस वक्त में, कल इंशाल्लाह हमारा जलसा है। अभी पूरा कराची नहीं उठा, Pakistan नहीं उठा, डेढ़ अरब मुसलमान उठ गया है और बावन मुल्क उठ गए हैं जिनका दिल की धड़कन बन चुका है इमरान खान। अब डिमांड पूरे डेढ़ अरब मुसलमान की डिमांड जो है वो इमरान खान है। तो यहाँ तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। अब कल का जलसा इंशाल्लाह इसको आपको बता देगा कि क्या हुआ है। यानी तेरह पार्टियां एक तरफ हो गई और एक पार्टी, एक पीडीएम आज से एक साल पहले उठी लेकिन बैठ गई। लेकिन उन्होंने जब देखा कि एब्सोल्युटली not कहा, अमेरिका को आंखें दिखाई इमरान खान ने, तो उन्होंने बैग्स खोल दिए और सारा चेहरा मीडिया ने, लोगों ने, सबने जब देखा तो जो इमरान खान के मुखालिफ थे, जो महंगाई का रोना रो रहे थे, सब चीज़ें भूल गए। उन्होंने कहा नहीं जी, अब अब बात आ गई इस्लाम की, अब बात आ गई मुसलमान की, और डेढ़ अरब मुसलमान चाहने लगा है इमरान खान को दिल से। और हम तो कारकुन हैं, लेकिन तमाम लोग यहाँ जो पंडाल में खड़े हैं आपके सामने, सबकी धड़कन इमरान खान है। इशू इमरान खान का ख़त्म हो गया पीटीआई का, उसका इशू बन गया है Pakistan की तकदीर को तब्दील करना है। अब इनका ये ये था कि पाँच साल के अंदर तब्दील कर दे, पाँच साल भी की मैंडेट को भी उन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन इंशाअल्लाह अब जब ये आएंगे दो हज़ार तेईस के इलेक्शन जीत के पाँच साल के लिए, तो आपको बताएंगे। और अभी एक मुआहिदा रशिया से जब किया पैंतीस बैरल का, जो इंडिया उससे पहले फ़ायदे उठा रहा था, जब आंखें दिखाई सबको तो ये पूरी दुनिया में खटक गया कि यार ये आदमी खतरनाक है। खतरनाक नहीं है, ये अब बहत्तर सालों में ये जितने हमने हुक्मरान देखे, सबको आजमा लिया, सबको देख लिया, और हमने देख लिया कि ये कितने बड़े चोर हैं कि यहाँ से जैसे ही अपना पैसा मुंतकिल करते हैं, इनको Pakistan से हमदर्दी नहीं है। इमरान खान के ना कोई भाई है, ना कोई इसका ख़ानदान है। इसका करेक्टर आज से बीस साल पहले तो खुला हुआ है। शौकत खानम बनाने के बाद से आप देख लें, इसके अंदर कुछ बात नहीं, लेकिन सिर्फ ये उठा इस इस बात के लिए आज ये तमाम चीज़ें इसके प्रैक्टिस हो रही हैं। यू टर्न लिए, यू टर्न लेने पड़ते हैं। इस मुल्क के अंदर तमाम करप्शन भरी हुई है।
शहबाज शरीफ नामंजूर क्यों है?
वो इसलिए कि जनाब वो चोर है और वो बूट पॉलिश है, वो वो इसलिए मालिश है कि ये चोर हैं, सारे के सारा पूरा पूरा टब्बर चोर है। ये तेरह की तेरह जो पार्टियां हैं सब की सब चोर हैं। आप देख ले, लोगों ने देख लिया, इनको आजमा भी लिया, देख भी लिया, लेकिन अब अब इंशाल्लाह कल का जलसा यहाँ पूरे कराची का, जिसमें मैं खुद
आमिर लियाकत के बारे में क्या बोलना चाहेंगे?
जी आमिर लियाकत के लिए इतना ही कहूँगा कि जनाब वो स्कॉलर कहता है अपने आप को, ना वो स्कॉलर है, और वो एक ऐसा आदमी है कि अब मैं तो उसे दूंगा मशवरा कि अपने वो नफ्सियाती डॉक्टर को दिखाए, क्योंकि उसका अब उसके बस की बात नहीं है, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं पता उसके बारे में कि वो कर क्या रहा है।
और बिल्लो रानी के बारे में क्या ख्याल है?
बिल, बिल, बिल्लो रानी तो अब तो दीवारी खुद खुद बन जाएगी भाई। हमारे इमरान खान में इतना टैलेंट है, अल्लाह ने इतना हुस्न दिया है इसे, है जी। नहीं नहीं, वो तो इंशाल्लाह बिल्लो रानी और तमाम बन गए जनाब, पूरा Pakistan दीवाना बन गया, पूरी दुनिया दीवानी बन गई इंशाअल्लाह। अब इसे इमरान खान के लिए ये बात करना कि वो आएंगे या नहीं आएंगे, वो तो खड़ा है, वो शेरों की तरह वो तो खड़ा हुआ है, वो आ चुका है। आज ये कल का ये जलसा आज ही आप देख ले पिंडाल में, और ये कल भी इतनी रौनक थी, आज और कल आप देखना यहाँ पैर रखने की जगह नहीं होगी, लेकिन सबकी दिल की धड़कन है इंशाअल्लाह। मेरी भी दुआ है, एक नारा आप लगा दें, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जलसा कल है, आज के दिन यहाँ पे मौजूद होने का क्या मकसद है?
आज के दिन यहाँ पे मौजूद होने का मकसद हमारा ये है कि खान साहब को हम ये बताना चाहते हैं कि बेसिकली घबराना नहीं है, क्योंकि जितनी चीज़ें इस वक्त हमने देख ली हैं, जो जितने भी मामलात थे वो सारे पूरी कौम ने देखे हैं। तो ये कौम घरों से खुद निकली हुई है इस वक्त, ये यहाँ पे किसी ने बुलाया नहीं है, उनको ये पता था कि यहाँ पे जलसा होना है, तो वो कल भी इतना ही रश था यहाँ पे, हम तो रोज़ यहाँ आ रहे हैं। और कल इंशाल्लाह जो पब्लिक आएगी, मैं ये बता सकता हूँ कि कल पूरा Pakistan पूरा Pakistan होगा।
पेशावर का रिकॉर्ड टूट जाएगा।
पेशावर का रिकॉर्ड तो टूटे ही टूटे इंशाल्लाह। खान साहब के जितने जलसे होने ना, अब इंशाल्लाह ये ये सबसे बड़ा जलसा होगा इंशाल्लाह।
शहबाज शरीफ नामंजूर क्यों है?
देखें जी, भिखारियों की कोई इज्जत तो होती नहीं है, तो भिखारी की इज्जत जब नहीं है तो फिर उस क्राइम मिनिस्टर को हम कैसे अपना वज़ीर आज़म मान सकते हैं? तो भिखारी तो भिखारी होता है, तो उसने आगे मांगना है चीज़ें चीज़ें वो कहता था यू टर्न है खान साहब, अब उसने इतना बड़ा यू टर्न लिया है कि दस हज़ार रुपये बढ़ा दिए पहले, और उसके बाद वापस दस हज़ार रुपये नेक्स्ट डे जो ना बेचारे गरीब लोगों को एक आस दे के कम करके वापस कर दिए। पेट्रोल की कीमतें वापस आसमान पे जाने वाली हैं, वो लोग बैठ के कहने वाले हैं कि जी हमें पेट्रोल आगे बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि हालात जो है ना वो ख़तरनाक हैं और डिस्टर्ब है। तो ये तो बेसिकली हारे हुए लोग हैं, और खान साहब ने जो इनको नंगा कर दिया है, तो मुझे नहीं लगता कि इंशाल्लाह आप कभी ये वापस किसी पोस्ट पे आ सकते हैं, ये इसी तरह से दो नंबरी करके आएंगे।
ठीक हो।
ना शहबाज शरीफ चाहिए, सिर्फ इमरान खान चाहिए हमें।
क्यों इमरान खान क्यों चाहिए?
क्योंकि ईमानदार है।
ईमानदार है क्योंकि इमरान खान।
आप बताएं, आप बताएं।
मैं बताऊं, सोचना। इमरान खान की हुकूमत हमारे लिए बहुत अच्छी बेहतर साबित हुई है। चाहे जितनी भी महंगाई हुई है, मगर वो उन्होंने हक ईमानदारी से जो भी काम करा है सारा ईमानदारी, उनकी ईमानदार ईमानदारी ही नज़र आ रही है। जो लोग पूरा मुल्क खड़ा हुए और इमरान खान बाहर नहीं निकालना, हम पूरा Pakistan खुद मोहब्बत में निकल कर आ रहा है। जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने करा है उस फैसले से हम लोग कोई भी खुश नहीं है। बस उन्हें ये फैसला वापस लेना है और इमरान खान को ही वज़ीर आज़म बनाना है। ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और ये उन मरियम नवाज, उन सबको चोर डकैतों को यहाँ से निकाला जाए। जो भी फैसला किया गया गलत किया है, जब भी अवाम बाहर निकली है और जब तक कि इमरान खान के हक में बेहतर फैसला नहीं होगा, अवाम इसी तरह निकलती रहेगी और ऐसे ही जुलूस करे करेगी एहतजाज। तो ये सारी हुकूमत से जो भी बैठे हैं और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट वालों से हम यही हम कहेंगे कि वो अपना फैसला वापसी लें। बस ये सैलाब जो है, हम इमरान खान के साथ एक ताकत बन के सारे खड़े हैं और हमेशा खड़े रहेंगे।